जैसिर कृष्णा रादे रादे आप सभी का मेरे लड़ू वपला चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंड्स आज का टॉपिक है कनईया और कुमहार का समवाद जिसमें कुमहार ने बातों ही बातों में कनईया से ये वचन ले लिया कि प्रभू जो भी आपके और मेरे इस समवाद को सुनेगा उसे आपको इस 84 लाख योनियों से मुक्ति यानि भवसागर से आपको पार कराना पड़ेगा फ्रेंड्स कथा में आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजे साथ में बेल आइकन को प्रेस करके आल पर क्लिक कर दीजे जिससे जब भी मैं कोई बडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरू कर दीजे तो आईए सुनते हैं कनया और कुमार का समबाद प्रभू स्री कृष्ण ने गोपियों के साथ बहुत सी लीला की है स्री कृष्ण गोपियों की मटकी फोड़ते और माखन चुराते और गोपियां स्री कृष्ण का उलाना लेकर यशोदा मैया के पास आती ऐसा बहुत बार हुआ एक बार की बात है कि यसोदा मैया प्रभु स्री कृष्ण के उलाहनों से तंग आ गई और छड़ी लेकर स्री कृष्ण की ओर दोड़ी जब प्रभु ने अपनी मैया को क्रोध में देखा तो वह अपना बचाओ करने के लिए भागने लगे भागते भागते स्री कृष्ण एक कुम्हार के पास पहुँचे कुम्हार तो अपने मिट्टी के घड़े बनाने में ब्यस्त था लेकिन जैसे ही कुम्हार ने स्री कृष्ण को देखा तो वह बहुत प्रसन्न हुआ कुमार जानता था कि स्रीकृष्ण साक्षात परमिश्वर हैं तब प्रभु ने कुमार से कहा कि कुमार जी आज मेरी मैया मुझ पर बहुत क्रोधित है मैया चड़ी लेकर मेरे पीछे आ रही है भैया मुझे कहीं छुपा लो तब कुमार ने स्रीकृष्ण को एक बड़े से मटके के नीचे छिपा दिया कुछी छणों में मैया यसोदा वहां आ गई और कुमार से पूछने लगी क्यों रे कुमार तूने मेरे कनहिया को कहीं देखा है क्या कुमार ने कह दिया नहीं मैया मैंने कनिया को नहीं देखा स्री कृष्ण ये सब बाते बड़े से घड़े के नीचे छुपकर सुन रहते मैया तो वहां से चली गई अब प्रभु स्री कृष्ण कुमार से कहते हैं कुमार जी यदि मैया चली गई हो तो मुझे इस घड़े से बहार निकालो कुमार बोला ऐसे नहीं प्रभु जी पहले मुझे 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त करने का वचन दो भगवान मुस्कुराए और कहा ठीक है मैं तुमे 84 लाख योनियों से मुक्त करने का वचन देता हूँ अब तो मुझे बहार निकाल दो कुमार कहने लगा मुझे अकेले नहीं प्रभु जी मेरे परिवार के सभी लोगों को भी 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त करने का वचन दो गए तो मैं आपको इस घड़े से बहार निकालूंगा प्रभु जी कहते हैं चलो ठीक है उनको भी 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त होने का मैं वचन देता हूँ अब तो मुझे घड़े से बहार निकाल दो अब कुमार कहता है बस प्रभु जी एक विंती और है उसे भी पूरा करने का वचन दे दो तो मैं आपको घड़े से बहार निकाल दूँगा भगवान बोले वो भी बता दे क्या कहना चाते हो कुमार कहने लगा प्रभु जी जिस घड़े के नीचे आप छुपे हो उसकी मिट्टी मेरे बैलो के उपर लाद के लाई गई है मेरे इन बैलो को भी 84 के बंधन से मुक्त करने का वचन दो भगवान ने कुमार के प्रेम प्रप्रसन होकर उन बैलो को भी 84 के बंधन से मुक्त होने का वचन दिया प्रभु बोले अब तो तुमारी सब इच्छा पूरी हो गई अब तो मुझे घड़े से बाहर निकाल दो तब कुमार कहता है अभी नहीं भगवन बस एक अंतिमिच्छा और है उसे भी पूरा कर दीजे और वह यह है जो भी प्राणी हम दोनों के बीच के इस समवात को सुनेगा उसे भी आप 84 लाख योनियों के बंधन से मुक्त करोगे बस यह वचन दे दो तो मैं आपको इस घड़े से बाहर निकाल दूँगा कुमार की प्रेम भरी बातों को सुनकर प्रभू स्री कृष्ण बहुत खुस हुए और कुमार की इस इच्छा को भी पूरा करने का वचन दिया फिर कुमार ने बाल स्री कृष्ण को घड़े से बाहर निकाल दिया उनके चर्णों में साश्टांग प्रणाम किया प्रभू जी के चरंधोय और चर्णामृत लिया अपनी पूरी जोपड़ी में चर्णामृत का चड़काव किया और प्रभू जी के गले लगकर इतना रोय कि प्रभू में ही विलीन हो गए जरा सोचे जो बाल स्री कृष्ण साथ कोस लंबे चोड़े गुवर्धन परवत को अपनी उंगली पर उठा सकते हैं तो क्या वो एक घड़ा नहीं उठा सकते थे लेकिन बिना प्रेम रीजे नहीं रटवर नंद किसोद कोई कितने भी यग्य करे अनुष्ठान करे कितना भी दान करे चाहे कितनी भी भक्ती करे लेकिन जब तक मन में प्राणी मातरे के लिए प्रेम नहीं होगा प्रवू स्री कृष्ण मिल नहीं सकते जै स्री कृष्ण रादे रादे